तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में गवर्नमेंट कॉलेज कितने और एडेड कॉलेज कितने हैं, यानी सेमी गवर्नमेंट यानी अर्ध सरकारी कॉलेज, अर्ध सरकारी कॉलेज हमारे उत्तर प्रदेश में कितने हैं। जो बच्चे डिप्लोमा इन फार्मेसी की तैयारी कर रहे हैं, डिप्लोमा इन फार्मेसी के कितने कॉलेज हैं, उन कॉलेज को मैं आपको इस क्लास के, इस क्लास में आपको बताऊंगा। तो बस बने रहिए हमारे साथ। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे यहाँ पर डिप्लोमा इन फार्मेसी की बायोलॉजी की क्लास हमारे इस चैनल पर चलती हैं। लगातार हम कोशिश कर रहे हैं आपको क्लास प्रोवाइड कराने की, और इसीलिए आपके लिए हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जहां पर कोई समस्या है आप वहां पर अपने नोट्स और, और कोई समस्या के लिए हम हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और उसके बाद आपको तैयारी लगातार करनी है। जो बच्चे अभी तैयारी नहीं कर रहे हैं वो तैयारी में लग जाएं। मैं आपसे ये उम्मीद करूंगा आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, और जो बच्चे नहीं, जो, जो तैयारी नहीं कर रहे हैं वो बच्चे अपनी तैयारी करते रहें, क्योंकि सीटें बहुत कम है, कंपटीशन बहुत हाई है, कंपटीशन बहुत हाई है, इसीलिए आप अपनी तैयारी में लगे रहें। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। देखिए, सबसे जो एडिट कॉलेज होते हैं, एडिट कॉलेज का मतलब ये होता है वो सेमी गवर्नमेंट होते हैं, यानी अर्ध सरकारी कॉलेज होते हैं, जिनकी फीस सरकारी कॉलेजों से कुछ ज़्यादा होती है। कितनी होती है? सरकारी कॉलेज, सरकारी कॉलेजों, सरकारी कॉलेजों से कुछ अधिक फीस होती है किनकी, एडेड कॉलेजों की। तो एडेड कॉलेज हमारे उत्तर प्रदेश में दो कॉलेज हैं डिप्लोमा इन फार्मेसी के। किसके? डिप्लोमा इन फार्मेसी के। सिर्फ कितने कॉलेज हैं? दो कॉलेज हैं। और इनकी जो सीट है वो दोनों कॉलेज की लगभग किसी पचास पचास सीटें हैं, लगभग लगभग सौ सीटें semi government college की हैं। तो जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं उनका नाम क्या है और आप उन्हें उनकी वेबसाइट पर जाकर विजिट जरूर करें, ठीक है। तो पहला हमारा एडेड कॉलेज है, ये semi government college है। तो Ramdevi Ramdayal Tripathi girls polytechnic college Kanpur. ये कॉलेज कहाँ पर है? ये बेटा कॉलेज कानपुर में आपका कौन सा है, फिर एक बार फिर देख लीजिए, Ramdevi Ramdayal Tripathi girls polytechnic college Kanpur. आपके लिए हमने यहाँ पर इमेज लगा दी है, आप इमेज में देख सकते हैं। जो दूसरा कॉलेज है, दूसरा कॉलेज है जनता पॉलिटेक्निक कॉलेज बुलंदशहर। कहाँ पे? जनता पॉलिटेक्निक कॉलेज बुलंदशहर। कहाँ पर है ये? बुलंदशहर में। ये भी सेमी गवर्नमेंट है। इसकी जो सीट की बात करें तो इनकी सीट पचास सीटें हैं लगभग, लगभग मैं आपको बता रहा हूँ, दो चार सीटें कम और ज़्यादा होती रहती हैं। अब इनकी फीस स्ट्रक्चर के बारे में आपको बताऊं, इसकी फीस लगभग वन ईयर की फीस है, इसकी वन ईयर की फीस बीस से बाईस हज़ार होती है, और इनकी दो साल की, दो साल की फीस करीब चालीस हज़ार रुपये, लगभग चालीस हज़ार रुपये फीस हो जाती है, ठीक है। अब जो गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से, सिर्फ आपके यूपी में तीन गवर्नमेंट कॉलेज हैं, उसमें से ये तो Ramdevi, Ramdevi Ramdayal Tripathi girls polytechnic college, ये इसमें सिर्फ गर्ल्स के लिए, किसके लिए? गर्ल्स के लिए, और एक है बॉयज़, लड़कों के लिए। तो लड़कों के लिए जनता पॉलिटेक्निक कॉलेज बुलंदशहर में है, बुलंदशहर में। तो दो आपके एडिट कॉलेज हो गए, यानी semi government college हो गए। कॉलेज बहुत अच्छे हैं और आप ये ना समझिए सेमी गवर्नमेंट है, इसमें सिलेक्शन लेना आसान है, इनमें भी सिलेक्शन नहीं मिलता है, इसलिए आप अपनी तैयारी बेहतर ढंग से करें। तो अब चलते हैं गवर्नमेंट कॉलेज की तरफ। गवर्नमेंट कॉलेज कौन-कौन से हैं हमारे उत्तर प्रदेश में, गवर्नमेंट कॉलेज कौन-कौन से हैं? तो गवर्नमेंट कॉलेज जौनपुर में आपको एक कॉलेज देखने को मिलेगा, कहाँ पर? जौनपुर में। गवर्नमेंट कॉलेज कहाँ पर है? जौनपुर में। तो दूसरा है government girls polytechnic college Allahabad, यानी प्रयागराज। गर्ल्स पॉलिटेक्निक कॉलेज कहाँ पर है? प्रयागराज में। ये लड़कियों के लिए। सीट की बात करें, इनमें सीट की बात करें तो इनमें भी 50-50 सीटें होती हैं, इसमें 2-4 सीटें कम और ज़्यादा हो सकती हैं। जो तीसरा हमारा कॉलेज है वो है government, government polytechnic college Lakhimpur Kheri, जहाँ पर दुबदा नेशनल पार्क है। क्या है? दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी। तो वहीं पर government poly, government polytechnic college Lakhimpur Kheri. कौन है? Government polytechnic college Lakhimpur Kheri. तो I hope आपको डाउट क्लियर हो चुका है। और एक और मैं आपको बता दूं, जो बच्चे और जाना चाहते हैं, जो के ग्रुप वाले बच्चे हैं वो भी परेशान होंगे। कौन से? के ग्रुप वाले। तो उनके लिए मैं कॉलेज बता दूं, एक DN polytechnic college, DN polytechnic polytechnic ये मेरठ में, ये semi government college है। और, और गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज एक मुजफ्फरनगर में, वो सरकारी कॉलेज है। ये कोई ग्रुप वालों के लिए, जो बायोटेक्नोलॉजी के लिए, किसके लिए? Biotechnology, biotechnology. तो I hope biology वर्ग वालों के लिए क्लियर हो चुके होंगे सारे कॉलेज और आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुके होंगे। तो मैं आपसे यही उम्मीद करूंगा कि आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें और अपनी तैयारी लगातार करते रहें। धन्यवाद।